हेलो गाईस मेरे यूटुब चैनल पुजबी तेजुकेशन में आप सभी का स्वागत है तो गाईस आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ तो गाईस आर्मी एनलिस के पेपर स्टार्ट हो चुके हैं तो गाईस इसमें मैं आपको आर्मी अगनीवीर पेपर एनलिस 22 अप्रेल 2014 के पेपर में आपको कवर कराऊंगी सिप्ट बन की तो गाईस इसमें मैंथ, रीजनिंग और जीके के कोश्चन रहेंगे तो गाईस आप सभी ध्यान से समझेगा और कॉपी में नौट करते हुए चलिएगा तो मैं आपको कवर कराऊंगी कोश्चन तो जितने भी स्टूडेंट, आर्मी के पेपर दे रहे हैं तो वीडियो को ज के पास वीडियो की नौटिपिकेशन समय समय पर मिलती रहें तो चलिए हम करते हैं सेशन को स्टार्ट तो इसमें फर्स्ट कोश्चन क्या दिया है मैत का कोश्चन दिया है तो पच्चीस सो रोपय का पांच परसेंट और टाइम इसमें तीन वर्स का साधारण ब्याज क्या होगा के तो इसी सा कोश्चन है इसको विल्कुल वेसिक ट्रिक्स में आपको कवर कराओंगी तो ध्यान से समझेए का ऐसे कोश्चन एक्जाम में जरूर से पूचे जाती है तो यह कोश्चन पूचा गया है इसमें बाईस अपरेल दोजार चोबीस में पूचा गया है इसमें तो इसमें दिया है क्या निकालेंगे हम साधारन ब्याज सिंपल इंट्रेस्टिंग कालेंगे तो क्या रखेंगे इसमें पचीस सो इंटू पांच इंटू तीन रखेंगे और बटे में परसेंट हम क्या रखते हैं सो रखते हैं बटे में कि 2 0 से 2 0 ये cancel हो जाएगा और इसमें क्या बचा 25, 5 और 3 बचा तो इसमें हम क्या कर लेंगे 5 x 3 करेंगे 15 हो जाएगा और 15 x 25 करेंगे तो कितना जाएगा इसमें 25 x 15 करेंगे तो जाएगा इसमें 375 तो यही इसका right answer बन जाएगा उमिद करती हूँ question आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा तो बहुत ही easy question था सिर्फ 2 सेकंड में इसको solve कर सकते हैं नेस्ट question दिया है इसमें एक ratio 3 में हैं V की IU 15 वर्स है और A की IU क्या होगी तो इसमें A की IU हमको पता करना है क्या होगी तो देखें इसको question को solve करते हैं तो एक ratio 3 दिया है इसमें के तो यह A हो गया और यह B हो गया तो इसमें B की IU इसमें हमको कितना दिया है 15 वर्स दिया है तो B का हमको इसमें कितना रखेंगे 15 रखेंगे कि इतना किलियर हुआ तो इसमें हम क्या करेंगे 5 तिया 15 तो इसमें 5 गुना हो रहा है तो 5 गुना हो रहा है और A की IU क्या होगी तो A की IU हमको पता करना है तो इसमें भी हम क्या करेंगे 5 गुना करेंगे तो पांच गुना करेंगे तो पांच एक कम पांच ही होगा तो इसका क्या जाएगा पांच तो इतना सभी को किलियर हुआ अगला नेश्ट कोश्चन क्यों और आगे बढ़ते हैं नेश्ट कोश्चन ये रहा 20 लड़कों का उसत बजन 8 केजी है तो इसमें क्या दिया है एवरेज का कोश्चन है ये तो इसमें 20 क्या दिया है वोई लड़के दिये हैं 20 लड़के का बजन कितना दिया है उसत बजन 8 केजी है और इसमें हम क्या कर लेंगे तो 20 इंटू 8 करेंगे तो हमको कितना मिल जाएगा इसमें 160 के 160 मिल जाएगा आगे इसमें 10 लड़कों का ओसत बजन 10 kg है तो 10 y का कितना दिया है इसमें 10 kg है ओसत बजन के तो इसमें हम क्या करेंगे 10 into 10 करेंगे थमको मिल जाएगा 100 के इतना clear हुआ सभी को आगे हम इसमें क्या करेंगे तो 6 अग़ेश का कुल बजन तो इसमें कुल बजन क्या धिया है तो इसमें कुल योग क्या होगा तो इसमें हम क्या करेंगे 160-100 तो इसमें कितना जाएगा 60 kg तो 60 kg जाएगा अगर इसमें हमको क्या पूछता औसद बजन तो औसद बजन का पूछता तो हम क्या करते इसमें औसद बजन का पूछता तो इसमें हम क्या करते 60 बटे में 10 रखते 10 से 10 कैंसिल तो इसमें कितना मिलता 6 kg तो इसमें क्या answer बन जाएगा इसका औसत बजन का मिल जाएगा 6 kg और कुल योग का मिल जाएगा 60 kg उमीद करती हूँ question आपको समझ में आगया होगा तो आगे बढ़ते हैं next question की और अगला next question ये रहा 70 लीटर में 30% पानी की मात्रा है तो इसमें ये percent का question है तो इसमें 70 लीटर में 30% पानी की मात्रा तो क्या करेंगे 70 लीटर into 30 और percent क्या रखेंगे हम बटे में 100 तो 2 0 से तो 2 0 ये cancel हो जाएगा तो इसमें हम क्या करेंगे 7 into 3 करेंगे हमको कितना मिल जाएगे इसमें 21 लीटर मिल जाएगा तो इतना किलियर हुआ सबी को तो यही इसका right answer बनेगा तो इसमें हमने क्या किए 70 इंटू 30 पर्सेंट हमने क्या रखे 100 200 से 20 कैंसिल 7 इंटू 3 करेंगे तो 21 लीटर इसमें मिल जाएगा इसका मात्रा के next question हमको दिया है 250 किलो मीटर का 20% कितना होगा तो 250 का 20% क्या होगा तो इसमें 250 into 20 बटे में 100 रखेंगे % हमेशा 100 रहता है 2 0 से 2 0 ये cancel हो जाएगा तो 25 into 2 करेंगे तो 25 into 2 करेंगे थमको कितना मिल जाएगा इसमें 50 किलो मीटर तो इसमें किलो मीटर में दिया है तो 25 into 2 करेंगे तो कितना मिल जाएगा 50 किलो मीटर होगा तो इतना सभी को किलियर हुआ आगे बढ़ते हैं next question की और अगला next question ये रहा पांच पूरुस किसी काम को दस दिन में करें तो एक पूरुस कितने दिन में पूरा करेगा तो एक पूरुस इसमें कितने दिन में करेगा तो देखिए इसमें क्या करना है पांच इंटू पांच पुरुस किसी काम को दस दिन में करें कि पांच इंटू दस और बरावर में एक पुरुस कितने दिन में पूरा करेगा तो एक इंटू हम दी रख लेंगे कि तो इसमें क्या करेंगे दस इंटू पांच करेंगे हमको कितना मिल जाएगा 50 बरावर डिय जाएगा तो इसमें क्या बन जाएगा आंसर 50 तो इसमें एक पूरुस कितने दिन में पूरा करेगा 50 दिन में ये पूरा करेगा सरल रूप क्या होगा तो देखिए इसमें क्या करना है सरल रूप करना है तो इसमें 27 रेशियो 21 दिया है तो इसमें 27 कर जाएगा 3 से 9 बार में ये कर जाएगा और 21 कर जाएगा 3 से 7 बार में तो इसमें क्या बन जाएगा 9 रेशियो 7 तो इसमें क्या करना था सरल रूप में क्या होगा तो सरल रूप में क्या हो जाएगा 9 रेशियो 7 हो जाएगा तो इतना गिलियर हुआ सभी को उमीद करती हूँ सारे question आप सभी को समझ में आ रहे होंगे तो इसमें option नहीं दिये question में तो इसमें वैसे ही दिये हैं और इसमें answer 50 बन जाएगा और इसमें no ratio साथ हो जाएगा अगला question दिया है question ये रहा आयत कशेत्रफल चुरियासी और लंबाई 12 मीटर तथा चुड़ाई इसमें क्या होगी तो क्या है इसमें पता करना है चुड़ाई तो देखिए आयत कशेत्रफल तो आयत कशेत्रफल बरावर क्या होता है लंबाई into चुड़ाई होता है तो इसमें यह क्या है इसका आयत है इतने के लिए रुआ सभी को तो इसमें हम क्या करेंगे लंबाई इंटू चोड़ाई दिया है और छेत्र फल आयत का छेत्र फल हमको दिया है इसमें चोरियासी और लंबाई इसमें बारा दिया है into चोड़ाई हमको पता करना है तो 84 कट जाएगा इसमें 12 से कितने बार में कट जाएगा तो चोड़ाई कितनी है जाएगी इसकी 7 12 सत्य 84 जाएगा तो इसमें इसकी चोड़ाई क्या निकर कर जाएगी 7 आगे वड़ते हैं next question की और तो इसमें क्या पूछा है अब reasoning के question दिये हैं तो reasoning के में सिर्फ दो ही question पूछे गए हैं shift 1 में तो देखिए इसमें हमको क्या बताना है तो इसमें हमको दिये है B, M, O, sorry Q, R और इसमें 3, 5, 7, R दिये हैं और A, M, N, O तो इसमें 2, 5, 4, 1 दिया है तो हमको इसमें क्या करना है तो इसमें हमको क्या दिख रहा है common M दिख रहा है के और इसमें हमको दिख रहा है 5 तो इसमें M बराबर क्या जाएगा 5 के तो इसमें common हमको क्या दिख रहा है M दिख रहा है और इसमें 5 तो M बराबर कितना जाएगा 5 तो reasoning का question है तो बहुती easy question आया है इसमें सिर्फ 2 ही question पूछे गए है तो इसमें हम क्या गरेंगे nest दिया है इसमें हमको इसमें क्या बताना है सब्द कोस सब्द कोस तो सब्द कोस बताना है तो इसमें क्या होगा सब्द कोस तो देखिए फर्ष्ट में ही हमको दिया है इसमें C आजाएगा 4 और M दिया है इसके बाद में C के बाद में M दिया है तो 3 और फिर उसके बाद में O आजाएगा 2 और फिर उसके बाद में आजाएगा T इतना किलियर हुआ सभी को तो इसमें आजाएगा 1 तो 4,3,2,1 आजाएगा इतना किलियर हुआ सभी को तो इसमें हमको क्या बताना था सब्द कोस वैल्यू बताना था तो इसमें सबसे पहले इसमें क्या आजाएगा C आएगा फिर उसके बाद में M आएगा फिर O आएगा और T आएगा के इतना किलियर हुआ सभी को तो आगे वढ़ते हैं हम आगे इसमें हमको दिये हैं GK के Question तो GK के सिप्टब 1 के Question है तो देखिए इसमें फ़र्श्ट में दिया है उपराष्टपती उपराष्टपती जैदीप धनकड़ होते हैं दो धनकड़ है और सेकेंड इसमें प्रतिरोद का मात्रक तो इसका मात्रक क्या होता है ओम होता है और थड में दिया है प्रसिक्छक पुरुसकार किसको मिला था द्रोणाचारी को तो द्रोणाचारी जाएगा और पादप के जमीन के अंदर का भाग तो क्या होता है इसमें पादप के जमीन के अंदर का भाग क्या होता है आंध भोम तना क्या होता है आंध भोम तना होता है के और आगे इसमें हमको दिया है सावर मती आश्रम कहां पर है एहमदावाद पर के तो इतना सभी को किलियर हुआ सभी को आगे बढ़ते हैं हम अगली next question की और तो अगली next question इसमें दिये है सोना कहां पर हो दिये करनाटक पर के तो सोना करनाटक और थल सेना दिवस कम मनाया जाता है 15 जनवरी को मनाया जाता है के तो थल सेना दिवस कम मनाया जाता है 15 जनवरी को मनाया जाता है और इसमें दिया है अनुछेद 12 से 35 के अनुछेद 12 से 35 तो इसका क्या हो जाएगा मौलिक अधिकार हो जाएगा और थर्ड इसमें दिया है फोर माई 24 क्या हो जाएगा इसमें पुस्तक की लेखिका का नाम क्या होगा तो पुस्तक की लेखिका का नाम हो जाएगा अनामी का तो इसका नाम क्या होगा अनामी का और इसमें दिया है आगे next question कोशिका की खोज किस ने की थी तो कोशिका की खोज किस ने की थी रोवर्ट हुक रोवर्ट हुक ने की थी इतना सभी को clear हुआ तो इसमें मैंने आपको math, reasoning और GK के question cover कराई हूँ तो guys, army और अगनी वीर paper analyst के question मैंने आपको cover कराई हूँ question समझ में आ गए हूँगे तो जितने भी student army के exam दे रहे हैं तो वीडियो को जादा से जादा share कीजिए और मेरी चनल पर नए हैं तो subscribe कर लिजिए और वेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आप सभी के पास वीडियो की notification समय समय पर मिलती रहेगी तो आज की class यहीं पर समाप्त करते हैं तो guys आज मैंने आपको 22 अपरेल 2024 के shift 1 के question कराई हूँ तो जल्द ही आपको shift 2 के question मिलेंगे के तो चलिए आज की class यहीं पर समाप्त करते हैं मिलते हैं अगली next वीडियो में जए हीं जए भारत थेंक यू